हेलो फ्रेंड्स, आज मैं तांबे के बर्तन को साफ़ करने का तरीका बताऊंगी, जिसे दो मिनट में आप आसानी से घर पर साफ़ कर सकते हैं। ना ही पीताम्बरी की ज़रूरत है और ना ही किसी अन्य केमिकल वगैरह की ज़रूरत है। घर में हमारे जो चीज़ें पड़ी होती हैं उसी से मैं साफ़ करना बताऊंगी। तो सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, उसमें हम एक चम्मच नमक डालेंगे। इसके लिए मैंने आधी नींबू लिया है। नींबू को हम नमक में डीप करेंगे इस तरह से। अब हम तांबे का बर्तन लेंगे, उसमें हम अंदर की तरफ नमक वाला नींबू रगड़ लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा नींबू निचोड़ लेंगे जिससे अंदर की तरफ अच्छे से साफ़ हो जाए। तब हम बाहर की तरफ इसे रगड़ेंगे। बीच-बीच में थोड़ा-थोड़ा नमक लगा लेंगे। एक से दो बार रगड़ने पर ही बर्तन में चमक आने लगती है, आप देख सकते हैं। अब हम अंदर की तरफ भी इस तरह से रगड़ लेंगे। तांबे के बर्तन में हम जब पानी काफ़ी दिनों तक रख देते हैं तो अंदर का दाग छूटना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि इसमें पानी का दाग लग जाता है और वो जम सा जाता है। तब इन्हें आप थोड़ा सा और खुरच लें जिससे ये अच्छे से छूट जाएं। तो अब मैं इसे धुल कर दिखा रही हूँ। ये देखिए कितनी इसमें चमक आ गई है। तांबे का कोई सा भी बर्तन हो, सिर्फ नींबू और नमक से आप अपने बर्तनों को इस तरह से चमका सकते हैं। और एक बार इस तरह से धुलने के बाद आप कई बार यूज़ करेंगे तभी ये बर्तन इसी तरह से चमकते रहेंगे। पानी से धुलने के बाद आप देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी चमक आ गई है। तो तांबे के बर्तन धुलने के बाद एक बात का ध्यान ज़रूर रखें, इन्हें साफ सूती कपड़े से ज़रूर पोंछ लें। अगर इस पे पानी के छींटे रहेंगे या पानी लगा रहेगा तो वहाँ पे निशान पड़ जाएंगे और थोड़ी देर बाद वहाँ धब्बे धब्बे से दिखने लगेंगे। तो इस तरह से मैंने साफ सूती कपड़े से पोंछ लिया है। तो आप भी इसी तरह से अपने बर्तनों को चमका सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको ज़रा भी यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे इस तरह की यूज़फुल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद।